नमस्कार, Vision IAS के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूं दिव्या तोमर। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की खास खबरों के बारे में। नीति आयोग ने हितधारकों से सुझाव आमंत्रित करने के लिए बैटरी स्वैपिंग नीति का प्रारूप जारी किया। संसदीय समिति ने वन्यजीव संरक्षण संशोधन विधेयक 2021 में बदलावों का सुझाव दिया। रक्षा मंत्री ने कहा कि भारत और अमेरिका क्वांटम साइंस, बायोटेक और चिप्स में सहयोग को आगे बढ़ाएंगे। मालदीव के राष्ट्रपति ने इंडिया आउट अभियान पर प्रतिबंध लगाने का आदेश जारी किया। कोविड महामारी से निपटने के क्रम में देश में जैव विविधता अपशिष्ट की मात्रा बढ़ गई है और चोरी की गई प्राचीन कलाकृतियां स्कॉटलैंड संग्रहालयों से भारत वापस आएंगी। नीति आयोग ने हितधारकों से सुझाव आमंत्रित करने के लिए बैटरी स्वैपिंग यानी कि अदला बदली नीति का प्रारूप जारी किया है। इस नीति का उद्देश्य बैटरी एज अ सर्विस के माध्यम से बैटरी स्वैपिंग तकनीक के अंगीकरण को बढ़ावा देना है। साथ ही स्वैपिंग से जुड़ी प्रमुख तकनीकी, विनियामकीय, संस्थागत और वित्तीय चुनौतियों का समाधान भी करना है। इससे पहले इस नीति को बजट भाषण 2022-23 में भी प्रस्तावित किया गया था। ये इलेक्ट्रिक वाहन प्रणाली की दक्षता में सुधार करने पर केंद्रित है। बैटरी स्वैपिंग व्यवस्था में चार्ज की गई बैटरी को डिस्चार्ज बैटरी से अदला बदली करना शामिल है। ये आंतरिक दहन इंजन वाहनों की तरह ही फिर से ईंधन भरने की सुविधा प्रदान करती है। इससे ये इलेक्ट्रिक वाहन की उच्च प्रारंभिक लागत को 40 से 50% तक कम करती है। और आइए बात करते हैं बैटरी स्वैपिंग नीति की मुख्य विशेषताओं के बारे में। ये नीति दो चरणों में लागू की जाएगी। पहले चरण में 40 लाख से ऊपर की आबादी वाले महानगरों में बैटरी स्वैपिंग नेटवर्क स्थापित करने को प्राथमिकता दी जाएगी। दूसरे चरण में सभी प्रमुख शहर जैसे कि राज्य की राजधानियां, केंद्र शासित प्रदेश मुख्यालय और 5 लाख से अधिक आबादी वाले शहर शामिल किए जाएंगे। जिन वाहनों में बैटरी स्वैपिंग की व्यवस्था होगी वे बिना बैटरी के बेचे जाएंगे। कोई भी व्यक्ति या संस्था किसी भी स्थान पर बैटरी स्वैपिंग स्टेशन स्थापित करने के लिए स्वतंत्र होंगे। इसके अलावा स्वैप योग्य बैटरी आधुनिक सुविधाओं जैसे कि इंटरनेट ऑफ थिंग्स आधारित battery monitoring system, remote monitoring आदि से लैस होगी। इससे बैटरी और परिसंपत्तियों की सुरक्षा सुनिश्चित की जा सकेगी। इसके अलावा ऊर्जा दक्षता ब्यूरो देश भर में बैटरी स्वैपिंग नेटवर्क के कार्यान्वयन के लिए जिम्मेदार होगा। बैटरी स्वैपिंग का उद्देश्य है बैटरी की लागत को कम करने के लिए एडवांस्ड केमिस्ट्री सेल बैटरियों के साथ बैटरियों की अदला बदली को बढ़ावा दिया जाएगा। इलेक्ट्रिक वाहनों के उपयोगकर्ताओं को विकल्प प्रदान किया जाएगा। तय किए गए तकनीकी मानकों के पीछे के सिद्धांतों को बताया जाएगा। बैटरी उपलब्ध कराने वालों तथा बैटरी के मूल उपकरण विनिर्माताओं आदि के बीच भागीदारी को प्रोत्साहित किया जाएगा। इसके अलावा बैटरियों की उपयोग अवधि के बेहतर प्रबंधन को बढ़ावा दिया जाएगा।
अगली खबर पर्यावरण संरक्षण से संबंधित है। संसदीय समिति ने वन्यजीव संरक्षण संशोधन विधेयक 2021 में बदलावों का सुझाव दिया है। समिति के मुताबिक वर्ष 2021 के विधेयक के प्रावधानों में कई कमियां हैं। ये कमियां वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 के उद्देश्यों को बाधित करती हैं। वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 वन्यजीवों और पौधों की अलग अलग प्रजातियों के संरक्षण, उनके पर्यावास के प्रबंधन और उनके व्यापार के विनियमन और नियंत्रण के लिए एक कानूनी रूपरेखा प्रदान करता है। समिति ने कई प्रमुख मुद्दे उठाए हैं और उन पर अपनी सिफारिशें भी प्रस्तुत की हैं। सबसे पहले बात करते हैं वन्यजीव संरक्षण विधेयक 2021 के प्रावधानों के बारे में। इसके तहत वन्यजीव प्रबंधन और निगरानी को सुव्यवस्थित बनाने के लिए राज्य वन्यजीव बोर्डों की स्थायी समितियों का गठन किया जाएगा। मूल अधिनियम की छह अनुसूचियों की प्रजातियों के वर्गीकरण को सुव्यवस्थित करके केवल तीन अनुसूचियां होंगी और एक नई अनुसूची जोड़ी जाएगी। हमलावर विदेशी प्रजातियों के नियंत्रण को सक्षम किया जाएगा। जिन व्यक्तियों के पास स्वामित्व प्रमाण पत्र होगा, उन्हें जीवित हाथियों के स्थानांतरण या परिवहन की अनुमति दी जाएगी। वन्य जीवों और वनस्पतियों की संकटापन्न प्रजातियों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के विनियमन के लिए मूल अधिनियम में एक नया अध्याय पाँच बी जोड़ने का प्रस्ताव किया गया है। ऐसे में समिति ने जो मुद्दे उठाए हैं, उनमें शामिल है राज्य वन्य जीव बोर्ड की स्थायी समिति के गठन का प्रस्ताव राज्य वन्य जीव बोर्ड की शक्तियों का अतिक्रमण कर लेगा। दूसरा मुद्दा है कि प्रस्तावित तीन अनुसूचियों में कई प्रजातियां सूचीबद्ध नहीं हैं और जीवित हाथियों के स्थानांतरण और परिवहन की अनुमति देने से बंदी यानी कैप्टिव हाथियों के व्यापार को बढ़ावा मिलेगा। साथ ही वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 के रूप में वन्य जीवों और वनस्पतियों की संकटापन्न प्रजातियों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर अभिसमय यानी साइट्स के प्रावधानों को लागू करने वाला विधेयक निषेधात्मक प्रकृति का है। वहीं साइट्स का मुख्य उद्देश्य व्यापार को सुविधाजनक बनाना या फिर सक्षम करना है और इसीलिए समिति ने कुछ सिफारिशें प्रस्तुत की हैं, जैसे कि राज्य वन्यजीव बोर्ड की स्थायी समिति में जो सदस्य होने चाहिए उनमें कम से कम एक तिहाई गैर सरकारी सदस्य, कम से कम तीन सदस्य संस्थाओं से जैसे कि राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण और भारतीय वन्यजीव संस्थान का निदेशक या उसके द्वारा मनोनीत व्यक्ति। इसके अलावा समिति ने कहा है कि सभी तीन अनुसूचियों को सुव्यवस्थित किया जाना चाहिए। साथ ही अनुसूची एक और अनुसूची दो को इस तरह से व्यवस्थित किया जाना चाहिए कि उन्हें पढ़ने और देखने में आसानी हो और इस नए प्रावधान को हटा दिया जाना चाहिए और हमलावर विदेशी प्रजातियों के नियंत्रण को सक्षम करने तथा हाथियों के स्थानांतरण या परिवहन की अनुमति के नए प्रावधान को हटा दिया जाना चाहिए। सरकार धार्मिक संस्थानों द्वारा जीवित हाथियों की बिक्री और खरीद की अनुमति देने के लिए अतिरिक्त निगरानी व्यवस्था स्थापित कर सकती है। समिति ने यह भी कहा कि हमारे कानूनों को साइट्स के अनुरूप रखने के लिए जैव विविधता अधिनियम 2002 में संशोधन करने की जरूरत है, न कि वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 में।
अगली खबर विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी जगत से। रक्षा मंत्री ने कहा कि भारत और अमेरिका क्वांटम साइंस, बायोटेक और चिप्स में सहयोग को आगे बढ़ाएँगे। हाल ही में एक बैठक के दौरान रक्षा मंत्री ने अमेरिकी कंपनियों से कहा है कि उन्हें भारत द्वारा की जा रही नीतिगत पहलों का लाभ उठाना चाहिए। उन्होंने रक्षा उपकरणों पर संयुक्त अनुसंधान और उनका संयुक्त विकास, निर्माण और रखरखाव करने का भी आग्रह किया। इससे तकनीकी सहयोग और रक्षा प्रौद्योगिकी के स्वदेशीकरण को बढ़ावा मिलेगा। इससे make in India, make for the world के लक्ष्य को हासिल करने में सहायता प्राप्त होगी। भारत और अमेरिका के रक्षा संबंधों की बात करें तो वर्ष 2016 में संयुक्त राज्य अमेरिका ने भारत को एक प्रमुख रक्षा भागीदार का दर्जा प्रदान किया था। वर्ष 2018 में भारत को सामरिक व्यापार अनुमोदन टीयर वन का दर्जा दिया गया था। इससे भारत को सैन्य और दोहरे उपयोग वाली कई प्रौद्योगिकियों तक बिना लाइसेंस के पहुँच प्राप्त हो गई। दोनों देशों के बीच कुल रक्षा व्यापार वर्ष 2008 के लगभग शून्य स्तर से बढ़कर वर्ष 2020 में 20 अरब डॉलर से ज्यादा हो गया। भारत अमेरिका रक्षा सहयोग के महत्व की बात करें तो ये भारत को रक्षा खरीद के लिए अन्य विकल्प उपलब्ध कराएगा। अभी भारत अपने रक्षा उपकरणों के लिए रूस पर अधिक निर्भर है, लेकिन हाल ही में पूर्वी यूरोप में बदलती भू राजनीति और रूस की चीन से बढ़ती नजदीकियों को देखते हुए रक्षा उपकरण खरीद के स्रोतों में विविधता लाना जरूरी हो गया है। समान हितों को बढ़ावा देने के लिए दक्षिण एशिया या हिंद महासागर क्षेत्र और एक सामरिक कंस्ट्रक्ट के रूप में हिंद प्रशांत में साझा भविष्य के खतरों का आकलन करके सामरिक नीति निर्माण में मदद मिलेगी। इन सब के बावजूद भारत और अमेरिका के रक्षा संबंधों में कई प्रमुख समस्याएँ भी हैं, जैसे कि रक्षा प्रौद्योगिकी और व्यापार पहल यानी डीटीटीआई। ये संयुक्त रूप से उत्पादन और विकास के लिए साझेदारी विकसित करने में विफल रही है। इसके अलावा रूस से रक्षा उपकरणों की खरीद पर अमेरिका के साथ मतभेद हैं, जिसकी वजह से भारत पर काटसा प्रतिबंधों का खतरा बना हुआ है। काटसा यानी countering America's adversaries through sanctions act. इसके अलावा दोनों देशों के बीच रूस यूक्रेन जैसे कुछ अन्य द्विपक्षीय मुद्दों पर भी मतभेद है। इसके अलावा भारत और अमेरिका के बीच कई प्रमुख समझौते हुए हैं और तंत्र विकसित हुए हैं। वर्ष 2009 में आतंकवाद रोधी सहयोग पहल, वर्ष 2012 में रक्षा प्रौद्योगिकी एवं व्यापार पहल, वर्ष 2015 में भारत संयुक्त राज्य रक्षा संबंध फ्रेमवर्क, वर्ष 2015 में एशिया प्रशांत और हिंद महासागर क्षेत्र के लिए संयुक्त सामरिक विजन, वर्ष 2016 में लॉजिस्टिक्स विनिमय समझौता ज्ञापन, वर्ष 2016 में ही अमेरिका भारत साइबर संबंध फ्रेमवर्क, वर्ष 2018 में संचार सुसंगतता और सुरक्षा समझौता, वर्ष 2019 में औद्योगिक सुरक्षा एनेक्स और वर्ष 2020 में basic exchange and cooperation agreement. Maldives के राष्ट्रपति ने इंडिया आउट अभियान पर प्रतिबंध लगाने का आदेश जारी किया। ये कदम मालदीव और भारत के बीच लंबे समय से चले आ रहे द्विपक्षीय संबंधों की रक्षा करने और मालदीव की राष्ट्रीय एवं क्षेत्रीय सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए उठाया गया है। इंडिया आउट दुष्प्रचार को एक संगठित अभियान माना जा रहा है। इसका उद्देश्य अशांति उत्पन्न करके दोनों देशों के बीच संबंधों को बाधित करना है।
भारत विरोधी इस अभियान का एक कारण वर्ष 2021 में भारत द्वारा मालदीव के तटरक्षक बल के लिए उथुरू थिलाफलहू एटॉल पर एक बंदरगाह विकसित करने के लिए द्विपक्षीय सहयोग है। मालदीव में यह अफवाह फैलाई गई कि वहां भारतीय सैन्य कर्मियों को तैनात किया जाएगा। और आइए अब आपको बताते हैं कि भारत मालदीव संबंध दोनों पक्षों के लिए क्यों महत्वपूर्ण है। मालदीव कई कारणों से भारत के लिए सामरिक रूप से महत्वपूर्ण है। मालदीव भारत के पश्चिमी तट के निकट स्थित है। मालदीव हिंद महासागर से गुजरने वाले वाणिज्यिक समुद्री मार्ग के केंद्र में स्थित है। दोनों देशों ने समुद्री क्षेत्र में क्षमता निर्माण के लिए भारत से क्रेडिट लाइन के साथ एक सुरक्षा सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। मालदीव कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव का हिस्सा है। इसे भारत ने शुरू किया है। इस कॉन्क्लेव में श्रीलंका और मॉरिशस के साथ हिंद महासागर में शांतिपूर्ण सहयोग की परिकल्पना की गई है। भारत मालदीव के विभिन्न प्रवाल द्वीपों पर उच्च प्रभाव वाली सामुदायिक विकास परियोजनाओं का निर्माण कर रहा है। मालदीव के लिए भारत का दृष्टिकोण क्षेत्र में सभी के लिए सुरक्षा एवं विकास विजन से प्रेरित है। ये विजन पूर्वी हिंद महासागर में द्विपक्षीय देशों की सहायता के लिए विकसित किया गया है। भारत मालदीव संबंधों में चिंता के कई कारक हैं, जैसे कि राजनीतिक अस्थिरता। मालदीव में पूर्ववर्ती सरकार चीन समर्थक थी। उसने भारत मालदीव संबंधों में एक अंतराल पैदा कर दिया था। चीन के साथ संबंधों की बात करें तो मालदीव दक्षिण एशिया में चीन की स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स नीति के एक महत्वपूर्ण मोती के रूप में उभरा है। साथ ही चीन मालदीव मैत्री सेतु जैसे क्षेत्र में भारी चीनी निवेश भारत के लिए चिंता का विषय है। इसके अलावा बढ़ता इस्लामिक कट्टरपंथ, राजनीतिक और सामाजिक आर्थिक अनिश्चितता की वजह से बड़ी संख्या में मालदीव के लोग इस्लामिक स्टेट और पाकिस्तान स्थित मदरसों और जिहादी समूहों जैसे आतंकवादी समूहों की ओर आकर्षित हो रहे हैं। कोविड महामारी से निपटने के क्रम में देश में जैव चिकित्सा अपशिष्ट की मात्रा भी बढ़ गई है। पर्यावरण मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों से ये पता चलता है कि भारत में वर्ष 2020 में प्रतिदिन औसतन छह सौ इक्यावन दशमलव दो तीन टन जैव चिकित्सा अपशिष्ट का सृजन हुआ है। कोविड 19 महामारी के प्रकोप के बाद मई 2020 और मार्च 2022 के बीच दैनिक जैव चिकित्सा अपशिष्ट यानी कि मेडिकल वेस्ट सृजन में लगभग नौ सौ बासठ दशमलव तीन एक टन की वृद्धि हुई है। सामान्य जैव चिकित्सा अपशिष्ट उपचार सुविधाएं कुछ राज्यों में ही स्थित हैं। जैव चिकित्सा अपशिष्ट प्रबंधन और हथालन नियमावली उन्नीस सौ अट्ठानवे के अनुसार जैव चिकित्सा अपशिष्ट के तहत जिनको शामिल किया जाता है, इसके तहत ऐसा कोई भी अपशिष्ट जो मानव या जानवरों के निदान, उपचार या टीकाकरण के दौरान उत्पन्न हुआ हो या फिर संबंधित अनुसंधान गतिविधियों के दौरान उत्पन्न हुआ हो, जैविकों के उत्पादन या परीक्षण के दौरान उत्पन्न हुआ हो, इन सभी को मेडिकल वेस्ट में शामिल किया जाता है। जैव चिकित्सा अपशिष्ट के असुरक्षित निपटान और कुप्रबंधन से जुड़े कई स्वास्थ्य जोखिम हैं, जैसे कि इन्हें खुले में जलाने से डाइऑक्सिन, फ्यूरॉन और पार्टिकुलेट मैटर का उत्सर्जन होता है। लैंडफिल में अनुपचारित अपशिष्ट के निपटान से पेयजल, सतही जल और भूजल के दूषित होने की आशंका बनी रहती है। पर्यावरण में दवा प्रतिरोधी सूक्ष्म जीवों सहित रासायनिक या जैविक रूप से खतरनाक पदार्थों को छोड़ने का जोखिम बना रहता है। जैव चिकित्सा अपशिष्ट के सुरक्षित निपटान के लिए कई कदम उठाए गए हैं, जैसे कि जैव चिकित्सा अपशिष्ट नियम 2016 के तहत कोविड 19 मरीजों के उपचार या निदान या क्वारंटाइन के दौरान उत्पन्न अपशिष्ट के निपटान के लिए दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। कोविड 19 रोगियों के उपचार, निदान और क्वारंटाइन के दौरान उत्पन्न अपशिष्ट के प्रबंधन, उपचार एवं निपटान पर केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने दिशा निर्देश जारी किए हैं। नवीन अनुसंधान परियोजनाओं को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए केंद्रीय क्षेत्र की योजना घोषित की गई है। इसका उद्देश्य जैव चिकित्सा अपशिष्ट सहित अन्य अपशिष्टों का पर्यावरणीय रूप से मजबूत प्रबंधन करना है। सबसे ज्यादा मेडिकल वेस्ट उत्पन्न करने वाला राज्य है केरल और इसके बाद महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु और गुजरात तथा उत्तर प्रदेश शामिल हैं। ये आंकड़े लोकसभा द्वारा जारी किए गए मार्च और अप्रैल 2022 के आंकड़े हैं। इसके मुताबिक संपूर्ण भारत में गैर कोविड जैव चिकित्सा अपशिष्ट का सृजन 2020 में छह सौ इक्यावन दशमलव दो तीन टन से ज्यादा दैनिक तौर पर था। वहीं कोविड जैव चिकित्सा अपशिष्ट सृजन मई 2020 से मार्च 2022 तक नौ सौ बासठ दशमलव तीन एक टन प्रतिदिन था। तो कुल मिलाकर एक हजार छह सौ तेरह दशमलव पाँच चार टन अपशिष्ट प्रतिदिन उत्पन्न होता है। और अगली खबर मूर्त विरासत से संबंधित है। चोरी की गई प्राचीन कलाकृतियां स्कॉटलैंड संग्रहालयों से भारत वापस आएंगी। भारत ने इन प्राचीन कलाकृतियों को वापस करने का अनुरोध किया है क्योंकि वे भारत की ऐतिहासिक विरासत का हिस्सा हैं। वर्ष 2013 में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक ने स्मारकों और पुरावशेषों के रखरखाव और संरक्षण पर एक रिपोर्ट जारी की थी। इस रिपोर्ट के मुताबिक वर्ष 1981 से वर्ष 2012 तक अलग अलग स्मारकों या स्थलों से 131 पुरावशेषों और स्थल संग्रहालयों से सैंतीस पुरावशेषों की चोरी की गई थी। हालांकि वर्ष 1976 से 2001 तक केवल 19 पुरावशेष ही प्राप्त किए जा सके थे। वर्ष 2001 के बाद से भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण को इसमें कोई सफलता हासिल नहीं हुई है। भारतीय पुरावशेषों के कानूनी ढांचे की बात करें तो प्राचीन संस्मारक और पुरातत्वीय स्थल और अवशेष अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठावन पुरातन सहित प्राचीन और ऐतिहासिक स्मारकों के संरक्षण से संबंधित है। पुरावशेष और बहुमूल्य कलाकृति अधिनियम 1972 के तहत एएसआई चोरी या अवैध रूप से निर्यात की गई कलाकृतियों को फिर से प्राप्त करने का कार्य करता है। इसके लिए वो पुरावशेषों और बहुमूल्य कलाकृतियों के निर्यात व्यापार को विनियमित करता है। राष्ट्रीय स्मारक और पुरावशेष मिशन के तहत असंरक्षित कलाकृतियों पर एक राष्ट्रीय रजिस्टर का निर्माण किया गया है। वहीं राष्ट्रीय पांडुलिपि मिशन विरासतों का दस्तावेजीकरण करता है। इसके अलावा भारत सांस्कृतिक संपदा के स्वामित्व के अवैध आयात, निर्यात और हस्तांतरण को प्रतिबंधित करने और रोकने के साधनों पर यूनेस्को अभिसमय यूनेस्को कन्वेंशन 1970 का एक हस्ताक्षर करता है। हालांकि भारत ने चोरी या अवैध रूप से निर्यात की गई सांस्कृतिक वस्तुओं पर उन्नीस सौ पचानवे U N I D R O I T यानी कि International Institute for the Unification of the Private Law Convention पर हस्ताक्षर नहीं किए हैं। और आइए अब बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों की। लोक प्रशासन में उत्कृष्टता के लिए प्रधानमंत्री पुरस्कार। ये पुरस्कार प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग सिविल सेवा दिवस पर प्रदान करता है, जो कि प्रतिवर्ष 21 अप्रैल को मनाया जाता है। ये पुरस्कार आम नागरिकों के कल्याण के लिए जिलों या कार्यान्वयन इकाइयों और केंद्रीय या राज्य संगठनों द्वारा किए गए असाधारण एवं अभिनव कार्यों के लिए प्रदान किए जाते हैं। वर्ष 2022 में नवाचार के लिए प्राथमिकता वाले पाँच चिन्हित कार्यक्रमों के लिए सोलह पुरस्कार प्रदान किए गए हैं, जैसे कि पोषण अभियान में लोगों की भागीदारी को बढ़ावा देना, खेलो इंडिया योजना के माध्यम से खेल और कल्याण में उत्कृष्टता को बढ़ावा देना, प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना में डिजिटल भुगतान और सुशासन को प्रोत्साहित करना, एक जिला एक उत्पाद योजना के माध्यम से समग्र विकास सुनिश्चित करना और मानवीय हस्तक्षेपों के बिना सेवाओं की निर्बाध एवं एंड टू एंड डिलीवरी करना। इजराइल फिलिस्तीन के बीच संघर्ष के स्थल। हाल ही में यरूशलेम के अल अक्सा मस्जिद परिसर और दमिश्क गेट पर इजरायली पुलिस और फिलिस्तीनियों के बीच हिंसक टकराव हुआ। दमिश्क गेट एक तुर्ककालीन चौक है। ये यरूशलेम के पुराने शहर के लिए सात खुले दरवाजों में सबसे बड़ा है। ये पूर्वी यरूशलेम में स्थित है। पूर्वी यरूशलेम में अल अक्सा स्थल तीन एकेश्वरवादी विश्व धर्मों में से दो धर्मों के लिए पवित्र स्थल है और ये धर्म है इस्लाम और यहूदी। संघर्ष के अन्य क्षेत्र हैं गाजा पट्टी और वेस्ट बैंक, क्योंकि अधिकांश फिलिस्तीनी इन्हीं स्थलों पर निवास करते हैं। गाजा पट्टी पर हमास का नियंत्रण है। कानूनी इकाई पहचानकर्ता एल ई आई। हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक ने गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों और प्राथमिक शहरी सहकारी बैंकों के बड़े उधारकर्ताओं के लिए एल ई आई यानी कानूनी इकाई पहचानकर्ता पर दिशा निर्देशों का विस्तार किया है। एल ई आई एक 20 अक्षरों का अल्फा न्यूमेरिक कोड है। इसका वैश्विक संदर्भ डेटा प्रणाली बनाने के लिए उपयोग किया जाता है। ये प्रणाली किसी भी क्षेत्राधिकार में प्रत्येक कानूनी इकाई की विशेष रूप से पहचान करती है। एल ई आई बेहतर जोखिम प्रबंधन के लिए वित्तीय डेटा रिपोर्टिंग प्रणालियों की गुणवत्ता और सटीकता में सुधार करता है। रणनीतिक विनिवेश के लिए दिशा निर्देश। निवेश और लोक परिसंपत्ति प्रबंधन विभाग दीपम ने नए दिशा निर्देश जारी किए हैं। इन दिशा निर्देशों के अनुसार राज्य सरकार या सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों को किसी अन्य सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम को खरीदने की अनुमति प्रदान नहीं की जाएगी। साथ ही रणनीतिक क्षेत्रों में होल्डिंग कंपनी स्तर पर मौजूदा सार्वजनिक क्षेत्र के वाणिज्यिक उद्यमों की न्यूनतम उपस्थिति सरकार के नियंत्रण में रखी जाएगी। इसका उद्देश्य सभी क्षेत्रों में मौजूद पीएससीज में सरकार की उपस्थिति को कम करना है। साथ ही निजी क्षेत्र के लिए निवेश के नए अवसर सृजित करना है। रणनीतिक विनिवेश का मतलब है केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यम के 50 प्रतिशत तक या इससे अधिक प्रतिशत की सरकार की हिस्सेदारी का विक्रय करना। इसके अलावा इसमें प्रबंधन नियंत्रण का हस्तांतरण भी शामिल है। Fincluvation India post payments bank ने शुभारंभ किया है। ये वित्तीय समावेशन के लिए समाधानों के सहसृजन और इससे जुड़े नवाचार के लिए फिनटेक स्टार्टअप समुदाय के साथ सहयोग करने की एक संयुक्त पहल है। फिंक्लुवेशन भाग लेने वाले स्टार्टअप्स के साथ समावेशी वित्तीय समाधान बनाने के लिए आईपीपीबी का एक स्थायी मंच होगा। ये स्टार्टअप्स को आईपीपीबी और डाक विभाग विशेषज्ञों के साथ कार्य करने की अनुमति देगा। इससे स्टार्टअप्स समाधान विकसित करेंगे और प्रायोगिक परियोजनाओं का संचालन करेंगे। इसके लिए वे डाक नेटवर्क और आईपीपीबी की प्रौद्योगिकी क्षमता का उपयोग करेंगे। आईपीपीबी वर्ष 2018 में लॉन्च किया गया था। इसे डाक विभाग ने संचार मंत्रालय के तहत स्थापित किया था। इसमें भारत सरकार की उसके स्वामित्व के अधीन 100 प्रतिशत इक्विटी है। नीति आयोग और यूनिसेफ इंडिया के बीच बच्चों से संबंधित एसडीजीज पर सहयोग। नीति आयोग और यूनिसेफ इंडिया ने बच्चों पर केंद्रित सतत विकास लक्ष्यों के संबंध में एक आशय के वक्तव्य पर हस्ताक्षर किए हैं। ये एसओआई भारत में बच्चों की स्थिति, बहुआयामी बाल विकास में स्थिति और रुझान विषय पर पहली रिपोर्ट तैयार करने के लिए सहयोग की रूपरेखा को औपचारिक रूप देने का प्रयास करता है। ये बच्चों के बीच बहुआयामी उपलब्धियों और अभावों को समझने में मदद करेगा। नीति आयोग और यूनिसेफ इंडिया स्वास्थ्य एवं पोषण, शिक्षा, जल और स्वच्छता, घरेलू जीवन स्तर आदि में बच्चों के बीच बहुआयामी उपलब्धियों तथा अभावों को समझने के लिए व्यापक उपाय विकसित कर रहे हैं। अगला टॉपिक है आनुवांशिक रूप से संशोधित मच्छर। हाल ही में संयुक्त राज्य अमेरिका में आनुवांशिक रूप से संशोधित मच्छरों पर एक अध्ययन किया गया। इस अध्ययन ने रोग कारक मच्छरों को नियंत्रित करने की संभावना उत्पन्न की है। इस प्रयोग के लिए वैज्ञानिकों ने एक ऐसा जीन तैयार किया है जो मादा संतान को मारने में सक्षम होगा। ये प्रयोग अनियंत्रित एडीज इजिप्टी मच्छरों की आबादी को कम करने के लिए किया गया था। ये मच्छर चिकनगुनिया, डेंगू, जीका और येलो फीवर जैसे विषाणुओं के वाहक हैं। आनुवांशिक रूप से संशोधित मच्छर कीटों की आबादी को नियंत्रित करने के लिए कीटनाशकों का एक विकल्प है। तेलंगाना स्पेस टेक फ्रेमवर्क, ये सरकारी क्षेत्र में स्पेस टेक फ्रेमवर्क को लॉन्च करने का अपनी तरह का पहला प्रयास है। इसका उद्देश्य अंतरिक्ष से संबंधित सभी उत्पादों और सेवाओं के लिए राज्य को एक वाणिज्यिक केंद्र के रूप में उभरने में मदद करना है। प्रक्षेपण वाहनों, उपग्रह प्रणालियों और उप प्रणालियों, जमीनी उपकरणों के निर्माण तथा अन्य सुविधाओं के घरेलू उत्पादन को बढ़ावा देना, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के लिए तेलंगाना को वन स्टॉप ग्लोबल डेस्टिनेशन के रूप में स्थापित करना शामिल है। तेलंगाना पहले से ही रक्षा और एरोस्पेस कंपनियों का एक प्रमुख केंद्र है। यहाँ हजार से अधिक सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम उद्यम कार्यरत हैं। ये एमएसएमईज एरोस्पेस, रक्षा और अंतरिक्ष क्षेत्रों की मांग को पूरा करते हैं।
कर्क रेखा भारत के राष्ट्रीय कैलेंडर पर दो दिवसीय सेमिनार और प्रदर्शनी 22-23 अप्रैल 2022 को मध्य प्रदेश के उज्जैन और डोंगला में निर्धारित की गई है। कर्क रेखा भारत के लगभग मध्य से गुजरती है। ये पश्चिम में गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और पूर्व में झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम सहित आठ राज्यों से गुजरती है। माही नदी इसे दो बार काटती है। त्रिपुरा में उदयपुर इसका प्रमुख निकटतम शहर और अगरतला निकटतम राजधानी शहर है। अन्य निकटतम राजधानी शहरों में शामिल है झारखंड का रांची, मिजोरम का आइजोल, मध्य प्रदेश का भोपाल और गुजरात का गांधीनगर। जैव ऊर्जा और जैव ईंधन। हाल ही में भारत और ब्राजील जैव ऊर्जा के क्षेत्र में द्विपक्षीय सहयोग को मजबूत करने पर सहमत हुए हैं। साथ ही वे जैव ऊर्जा और जैव ईंधन पर एक भारतीय ब्राजील गठबंधन विकसित करेंगे। जैव ऊर्जा नवीकरणीय ऊर्जा का एक रूप है। इसे जीवित जैविक पदार्थों से प्राप्त किया जाता है। इन पदार्थों को बायोमास के रूप में जाना जाता है। जब बायोमास को तरल या गैसीय जैसे कि एथेनॉल, मेथनॉल, मीथेन और हाइड्रोजन में बदला जाता है तो इसे जैव ईंधन के रूप में जाना जाता है। उदाहरण के लिए पौधों के स्टार्च और शर्करा से बना इथेनॉल, वनस्पति तेलों और जंतुओं की वसा से बना बायोडीजल। जैव ऊर्जा का उपयोग परिवहन, ईंधन, ऊष्मा, विद्युत आदि के उत्पादन के लिए किया जा सकता है। शिंकुला दर्रा ये लद्दाख की जास्कर घाटी और हिमाचल प्रदेश की लाहौल घाटी के बीच स्थित है। सीमा सड़क संगठन शिंकुला दर्रे पर विश्व की सबसे ऊंची सुरंग का निर्माण करेगा। इसका निर्माण वर्ष 2025 तक योजक परियोजना के तहत किया जाएगा। ये हिमाचल प्रदेश को लद्दाख से जोड़ेगी। आपको बता दें कि विश्व की सबसे लंबी सुरंग अटल सुरंग रोहतांग में अवस्थित है। और इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित दूरी बनाए रखिए, मास्क पहनिए, हाथ और चेहरा साफ रखिए और अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। इसी अपील के साथ विजन आईएएस की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।